नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ कमल चंडेल और आपके सपनों को हकीकत में बदलने के लिए आज मैं यहाँ हूँ कहते हैं हर इंसान में कुछ खूबी और कुछ खामिया होती है उसी प्रकार हर सहर की भी अपनी विसेश्ताएं और समस्या होती है जिसमें संपूर्ण समाज के लिए समरिद्धी और चुनोतिया होती है जिससे वो सहर अपनी ही एक अनूठी पैचान बनाए रखता है नौड़ा भी आज के समय का एक मौडन सहर है जिसमें सभी सुविधाएं व्यापक रूप से उपलब्ध है जैसे की quality infrastructure, बड़े बड़े green areas, घरों के आसपास ही institutional areas और job के लिए बड़े बड़े corporates मगर क्या ये सभी चीजें एक अच्छी जीवन सहली के लिए काफी है शायद नहीं क्योंकि मौडन सहर की सभी सुविधाओं के बावजूद भी नौड़ा सहर की अपनी ही कुछ समस्याएं है जो एक सुख़ जीवन की आवश्या घटक होती है और आपके जीवन सहली पर प्रभाव डालती है अब ये समस्याएं कौन सी है और नौड़ा सहर में रहने के क्या फाइदे और क्या नुकसान है यही जानेंगे हम आज के इस वीडियो में तो चलिए सुरू करते हैं आज के इस वीडियो को आज नौड़ा सहर NCR के उन सहरों में सुमार है जहां हर कोई अपना आशियाना बनाना चाहता है और इसके पीछे का सबसे बड़ा कारण यहां का इंफ्राशक्शर यहां पर तैयार किये गए बड़े बड़े ग्रीन एरियाज और साथ ही साथ बहुत ही योजनाबत तरीके से बन रहे रेजिरेंशल और कॉमर्शल जोन्स जिसके परणाम स्वरूप नौड़ा ने एक सुखद और आरामदाइक जीवन जीने का मौका परदान किया है जो लोगों को यहां आकर बसने के लिए प्रिरित कर रहा है नौड़ा सहर का इंफ्राच्रक्चर उन्नती और जीवन की द्रिस्टी से सजीव है जिसने इसे एक मौड़न और सुरक्षित रेजिरेंशल एरिया में बदल दिया है यहां के बड़े बड़े कॉमर्शल एरियाज और नए उद्द्योगों के साथ साथ यहां पर सिक्षित जीवन के लिए आवश्यक सुविधाएं भी है इसके अलावा नौईडा में बहुत सी नई विकास योजनाओं और व्यपारिक छेतरों का विकास निरंतर हो रहा है जिससे यहां रोजगार के अफसर बढ़ रहे हैं और नौईडा को एक एकनॉमिकली डैनेमिक सिटी बना रहे है नौईडा सहर को इस तरह से डिजैन किया गया है जिसमें जौब और इंस्टिटूशनल एरियाज घरों के आसपास ही हो जिससे आपको नौकरी और सिक्षा के लिए दूर दूर जाने की आवशक्ता ना पड़े सिक्षा के संस्थान आसपास होने से छातरों को अध्यन के लिए भी सुविधा मिलती है इसके परिणाम स्वरूप नौकरी और सिक्षा के छेतर में सुविधाओं से युक्त नौईडा ने लोगों को एक समरिद्धी भरे जीवन के लिए समर्पित रेजिदेंशल डेस्टिनेशन का रूप दिया है जो धीरे धीरे नौडा शहर को एक विक्सित और उज्वल भविसे की ओर ले जा रहे हैं सहर को बहतर बनाने में यहाँ पर लीज होल्ड प्रॉपर्टी होने का भी बहुत बड़ा योगदान है जिसके कारण डेवलपेंड अथोर्टी को यहाँ बहुत बड़ा राजस्व प्रॉपर्टी ट्रांसफर के रूप में मिलता है जिसके कारण वो सहर में ऐसी परियोजनाओ पर काम करती है जो शायद दूसरे सहरों में पैसे की कमी के कारण रुके हो मगर लीज होल्ड प्रॉपर्टी होने से यहाँ केवल अथोर्टी को ही फायदा नहीं बलकि इसके कारण यहाँ पर रेजिडेंचल प्लॉट्स को ना तो छोटे छोटे प्लॉट में काटने का प्रावधान है और नहीं उनकी फ्लॉर वाइज रेजिश्ट्री करने की कोई सुविदा होती है जिसके कारण जितने भी प्लॉट्स के रेजिडेंचल सेक्टर्स नौइडा में बसे हैं वो सहर को एक पौश लुक देते हैं अब नौईडा में रहने के फाइदे तो आपने जान लिये मगर जैसे की हर सिक्के के दो पहलू होते हैं वैसे ही नौईडा में रहने की कई समस्याएं हैं जिनका सामना करना यहाँ के निवासियों के लिए एक चुनोती पुन कार रहा है आईए यहां रहने के नुकसान भी जान लेते हैं नॉडा कहने को तो एक मॉडन सहर है मगर यहां अभी भी कुछ ऐसी बुनियादी सुविधाओं का अभाव है जो लोगों को यहां आने के लिए रोकती है और खास कर उन मध्यमवर को जो इन सुविधाओं के बिना ऐसे मॉडन सहर में बसने के बारे में सोच भी नहीं सकते जिसमें सबसे बड़ा मुद्धा पब्लिक कन्वेंस का ना होना है जिसके बिना लोगों को विभिन आवसक सेवाएं और सुविधाएं प्राप्त करने में कटनाई होती है सहर में मेट्रो का नेट्वर्क तो काफी जगए फैला हुआ है मगर दिल्ली मेट्रो से कनेक्टिविटी ना होने के कारण नोईडा मेट्रो का नेटवर्क बस सोपीज बनकर रहे गया है और बहुत कम लोग ही है जो मेट्रो से आना जाना पसंद करते हैं अधिकतर लोग प्राइवेट टेक्सी और कैप का ही इस्तिमाल करते हैं जिससे हर दिन आना जाना हर इंसान के लिए संभव नहीं पूरे सहर में ना तो बस का कोई नेटवर्क है और ना ही कोई दूसरा सस्ता पब्लिक कन्वेंस जिसे मध्यमवर्क रोजाना इस्तिमाल कर सके इसलिए नोईडा सहर में आपको पब्लिक कन्वेंस पर नहीं बलकि अपने वीकल पर ही भरोसा करना पड़ेगा मगर जिस तरह से यहां गगंचुम्बी इमारतें और रेजिरेंशल सोसाइटीज बन रही हैं उनके लिए पार्किंग का भी कोई प्रावधान नहीं किसी भी रेजिरेंशल सोसाइटी ने गैस पार्किंग के लिए कोई जगे नहीं छोड़ी और यदि छोड़ी भी है तो वो भी ना मात्र रेजिरेंशल सोसाइटीज में गैस पार्किंग ना होने की वज़े से लोगों को काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ता है जिसके कारण वो घर आने जाने वाले महमानों की गाड़ियां सोसाइटीज के बार ही पार्क करवा देते हैं जिसके कारण आए दिन उनके चलान भी करते रहते हैं पार्किंग की समस्या केवल रेजिरेंशल सोसाइटी तक ही सीमित नहीं बलकि ये समस्या आप यहां बन रही हर दूसरी कॉमर्शल और आईटी बिलिंग में भी देख सकते हैं क्योंकि पार्किंग बनाने में ना तो बिल्डर रूची दिखाते हैं और नहीं अथोर्टी जिसके कारण रोड पर ही पार्किंग करवाई जाती है जिससे आने जाने वाले लोगों को असुविधा होती है समस्या केवल यहीं तक सीमित नहीं क्योंकि पार्किंग की समस्या तो दिल्ली में भी बहुत है मगर दिल्ली में रहने के कई फायदे भी हैं और खास कर मध्यमवर के लोगों के लिए जिसमें सबसे एहम मुद्दा सरकारी अस्पताल यानि की किफायती हेल्थ सर्विसिस का है जो नौइडा में बिलकुल ना के बराबर है और यहाँ पर आपको केवल प्राइवेट हॉस्पिटल्स पर ही आस्रित होना पड़ता है जो आपकी जेब काटने में सबसे एहम रोल निभाते हैं यदि अमर्जनसी केस हो तो फिर भी आप इन प्राइवेट हॉस्पिटल्स का रुख कर सकते हैं मगर लंबे इलाज के लिए कई लोग दिल्ली के अस्पतालों की ओर ही रुख करते हैं नोड़ा सहर का निर्मान करते समय इसमें केवल इंफ्राइवेटर्सक्चर और मॉडरनिटी को ही ध्यान में रखा गया है और बुन्यादी सुविधाओं का यहां अभी भी अभाव है साथी साथ पॉपुलिशन की कमी की वज़े से यहां सभी चीजें महंगी भी हैं और यदि आप शॉपिंग करने के लिए नड़ा में कहीं भी निकलते हैं तो आपको मॉल अफ इंडिया, जी आईपी और लॉजिक सिटी सेंटर जैसे मॉल पर ही निर्भर रहना पड़ता है क्योंकि यहां लो बजट स्टीट मार्केट और लोकल सॉपिंग सेंटर नहीं है जहां आप लो बजट में सॉपिंग कर सकें और रही बात सॉसाइटी सॉपिंग की तो आप उसमें केवल बेसिक नीट्स के लिए ही सॉपिंग कर सकते हैं और इसी मॉडरिटी में सिख्षा भी आती है मगर नौड़ा जैसे हाइटेक सहर में आपको एजुकेशन सिस्टम भी हाइटेक ही मिलेगा जिसके कारण यहां के स्कूल और कॉलेजिज में बच्चों को पढ़ाना मध्यमवर के लिए आसान नहीं मगर सिख्षा के लिए यहां से दिल्ली आना जाना मुम्किन नहीं इसलिए बहुत से लोग ग्रेटर नौड़ा की ओर रुख करते हैं इन सभी भुनियादी सुविधाओं का महंगा होना नौड़ा सहर के विकास में चुनोती पूर्ण हो सकता है और इसका सीधा परभाव समाज की आर्थिक इस्तिती पर पड़ता है क्योंकि समस्याएं केवल भुनियादी सुविधाओं तक ही सीमित नहीं बलकि नौड़ा के वायू प्रिदिशन की अगर बात करें तो यहां का AQI लेवल दिल्ली की तुलना में ज्यादा ही रहता है क्योंकि नौड़ा में कंस्रक्शन साइट्स का अमबार है जो इसकी एर क्वालिटी को प्रदूसुर्ट करने में सबसे एहम भूमिका निभा रही है इतनी खामिया होते हुए भी लोग नौड़ा जैसे सहर में इसलिए रहना पसंद करते हैं क्योंकि यहां रोजगार के अवसर और व्यवसाइक गतिवीदियों से आप अपने सपनों को पूरा करने का मौका प्राथ कर सकते हैं और साथ ही सहर में सुरक्षित वातावारन होने के साथ साथ यहां की गगंचुम्भी इमारतें इसे और भी आकर्शक शहर बना देती हैं जैहिंद झाल